तो फर्स्ट हम लोग बात करेंगे क्या Sovereign के बारे में। Sovereign Sovereign नेचर क्या होता है? Sovereign नेचर का सिंपल सा मतलब ये होता है कि कोई भी एक्सटर्नल फोर्स जो है, उस हमारी कंट्री जो है एक्सटर्नल फोर्स कि हमारी कंट्री जो है किसी भी एक्सटर्नल फोर्सेस के इन्फ्लुएंस में आके डिसीजन नहीं लेगी। अब क्या है कि क्या हम, क्या इंडिया क्या एक Sovereign कंट्री है? सुनने में बहुत अच्छा लगेगा येस और नो। मैं आप लोगों को येस के भी आंसर दूंगा और मैं नो के भी मैं आपको आर्ग्यूमेंट्स दूंगा। आप लोग खुद डिसाइड करके बताना कि क्या इंडिया Sovereign कंट्री है। Sovereign जो है वो हम पेपर में है, ठीक है, by paper, by constitution, by आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स ले लो, उसमें ये पता चलेगा कि इंडिया जो है it's a sovereign country. But अगर हम नो की बात करें, आप लोगों को पता होगा 1990 और 1991 के आसपास जो है इंडिया के ऊपर एलपीजी को क्या कर दिया गया, इंडिया के ऊपर एलपीजी को थोप दिया गया, ठीक है। किसने थोपा? थोपा आईएमएफ ने। क्यों थोपा? आईएमएफ ने इसलिए थोपा क्योंकि इसमें यूएस का जो है बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है, ठीक है। इसकी स्टोरी में नहीं जाएंगे, बट सिंपल सा यहाँ पे लॉजिक यहाँ पे ये समझ लीजिए कि आईएमएफ की पॉलिसी थी। उसके बाद हम लोग बात करेंगे वर्ल्ड बैंक, ठीक है। वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक ने भी जो है हम लोगों ने, मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा कि किस तरीके से जो है गुड गवर्नेंस का कॉन्सेप्ट जो है इवॉल्व हुआ। तो ये जो गुड गवर्नेंस का जो कॉन्सेप्ट है ये भी किसने दिया था? ये भी वर्ल्ड बैंक ने दिया था, ठीक है। और इसको जो है आज हम लोग यूज करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो है सॉवरेनिटी जो है पेपर में तो एग्जिस्ट करती है, हम लोग बोलते भी हैं, बट एक्सटर्नल डिसीजंस, अब ये आईएमएफ ने इन्फ्लुएंस क्यों करा? आईएमएफ ने इसलिए इन्फ्लुएंस करा क्योंकि उस टाइम इंडिया को लोन की जरूरत थी और लोन के बदले जो है उन्होंने पॉलिसी मेकिंग में इंटरफेरेंस करा, ठीक है। तो येस भी है, नो भी है, मैंने आपको आर्ग्यूमेंट्स जो है दे दिया गया। उसके बाद अगर आप बात करोगे डब्ल्यूटीओ की, आप लोगों को पता है कि बहुत सारे केसेस जो हैं, बहुत सारे केसेस जो हैं वो आपके चलते रहते हैं। डब्ल्यूटीओ में भी, डब्ल्यूटीओ ने भी जो है वो भी प्रेशर डालता रहता है कि भाई ये डिसीजन लो सो that कि ज्यादा से ज्यादा जो है क्या हो, एफडीआई जो है वो अलाउ करे। अभी एक रिसेंटली अगर आप न्यूज़पेपर आर्टिकल्स को पढ़ोगे, रिसेंटली जो है बजट में, रिसेंटली बजट में जो है इंडिया ने डिजिटल, डिजिटल जो आपकी स्कीम्स हैं, ठीक है, उनके ऊपर भी डिजिटल टैक्स को भी जो है लगाया है, जिसको, जिसको चैलेंज कौन करेगा, जिसको चैलेंज करेगा यूएस चैलेंज करेगा, ठीक है। इसको हम लोग बात करेंगे बजट में, या फिर बजट में अगर आप लोगों ने पढ़ी है चीजें तो यहाँ पे जो है समझ में आएगा। इस डिजिटल टैक्स को जो है यूएस बोलता है कि भाई ये जो है इसको हम अपोज करेंगे because this is ये जो है हमारे नेचर के अगेंस्ट है, ये कहीं ना कहीं जो पॉलिसी है, ये कहीं ना कहीं जो पॉलिसी है उससे हमें जो है हानि हो रहा है, जिसकी वजह से क्या करेगा इंडिया का जो ये स्टेप था वो क्या होगा, डब्ल्यूटीओ में जाके यूएस चैलेंज करेगा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद जैसे कि हम बात करेंगे पेरिस एग्रीमेंट की बात करेंगे, तो पेरिस एग्रीमेंट में या फिर बहुत सारे ग्लोबल एग्रीमेंट्स हैं, ठीक है, ग्लोबलाइजेशन की वजह से हमें जो है उनके रूल्स या फिर उनके रेगुलेशंस या फिर उनके फंक्शंस, ड्यूटीज, रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो है हमें कहीं ना कहीं निभानी पड़ती है, ठीक है। We have to be like committed. तो बोलने का मतलब ये है कि सॉवरेनिटी जो है पेपर में it do exist, but reality में इतनी सारी चीजें हैं तो कहीं ना कहीं जो है इंटरकनेक्टेडनेस की वजह से या फिर ग्लोबलाइजेशन की वजह से जो एब्सोल्यूट सॉवरेनिटी है वो कहीं ना कहीं हमारी कंट्री नहीं है, ठीक है। तो ये चीजें आपको समझ में आ गई हैं, एक बैलेंस्ड व्यू मैंने आप लोगों को देने की कोशिश करी है। अब हम नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में बात करेंगे, सोशलिस्ट के बारे में। सोशलिस्ट क्या होता है? अगर हम बात करें, अगर हम बात करें सोशलिस्ट की, तो सोशलिस्ट में ये होता है कि भाई जितना भी गरीब लोग है, जितना भी पुअर लोग है, जितना भी गरीब लोग है, उनका वेलफेयर जो है कौन करेगा? स्टेट करेगा। उनका वेलफेयर कौन करेगा? उनका वेलफेयर जो है स्टेट करेगा। इसका परफेक्ट एग्जाम्पल है, ठीक है, कोविड के टाइम पे, या फिर अगर मैं बात करूं दो चीजों के बारे में, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है, इसमें पता है कि गरीब लोगों का जो है क्या बना हुआ है, रेशन कार्ड जो है वो आपका बना हुआ है। और इस रेशन कार्ड से क्या होगा कि इनको जो भी घर में आप लोगों के आटा दाल चावल आता है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं फोर्टी रुपीज पर केजी जो है आप लोग राइस परचेस करते हो, ठीक है, जो गरीब लोग होते हैं जिनका रेशन कार्ड बना हुआ है वो लोग इसको कितने में मिलता है उन लोगों को, थ्री रुपीज पर केजी। तो ये जो है कहीं ना कहीं एक सोशलिस्ट स्टेप है। अगर मैं स्कीम्स की बात करूं, पीएम गरीब, पीएम गरीब कल्याण योजना, इसके तहत जो है बहुत सारे सेक्शन या फिर बहुत जो एकदम नीचे जो आपके पुअर लोग हैं उनको जो है रेशन जो है वो किसमें मिलता है, वो फ्री में मिलता है। तो बोलने का मतलब ये है कि आपको ये भी पता होगा कि फूड सिक्योरिटी ऑफ इंडिया जो है वो परचेज करती है। अब वो जो फार्मर से परचेज करती है, फॉर एग्जाम्पल रुपीज ट्वेंटी पर केजी के हिसाब से वो परचेज करती है। अब वो आके स्टोर करेगा, सप्लाई करेगा, ट्रांसपोर्ट करेगा, तो इकोनॉमिक कॉस्ट जो होता है वो हो जाता है रुपीज फोर्टी पर केजी। जस्ट इमेजिन इस रुपीज फोर्टी पर केजी को जो है, रुपीज फोर्टी पर केजी को जो है पीएम गरीब कल्याण योजना के तहत उनको फ्री में दिया जाता है। तो बोलने का मतलब ये है कि ये जो पूरा का पूरा जो पैसा है वो कौन बियर करता है, सेंटर, तो रुपीज फोर्टी। और ये जो पीडीएस सिस्टम है उसके अंदर भी जो है सेंटर को रुपीज थर्टी सेवन रुपीज जो है वो देना पड़ता है, ठीक है। ये यही रीजन है हमारे जो पेट्रोल के जो कॉस्ट है, जो कि पहले प्री कोविड की अगर मैं बात करूं रुपीज सेवेंटी फाइव हुआ करता है, और अभी भी जो है ये नाइन्टी फाइव टच कर रहा है, नाइन्टी फाइव, नाइन्टी सिक्स, कहीं कहीं पे हंड्रेड प्लस है। इसीलिए जो है सरकार जो है पैसे को कम नहीं कर पा रही है, ठीक है, क्योंकि सरकार का जो एक्सपेंडिचर इतना ज्यादा है, सरकार का एक्सपेंडिचर इतना ज्यादा है कि वो कैसे कम कर दे। अब ये अगर आप ध्यान से देखो थर्टी सेवन रुपीज पर केजी, और हमारे देश की आबादी या फिर जो गरीब जो जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा हैं, तो ये जो ये जो आंकड़ा है कहीं ना कहीं जाके लाखों करोड़ों जाके टच कर जाता है। तो सरकार को भी जो है पैसा कहीं से तो मिलेगा। तो पेट्रोल जो है एक तरीका है जिसकी वजह से जो है ये स्कीम्स जो है ये चल पा रही हैं। बजट में जो है आप देखोगे जैसे एमजी नरेगा स्कीम है, इस बार के बजट में जो है आप ये देखोगे जो स्कीम्स, ये जो स्कीम्स हैं इनमें जो पैसा एलोकेशन होता है उसको कम कर दिया गया है, ठीक है। और इस बार का जो फोकस है वो किसकी तरफ है, कैपिटल एक्सपेंडिचर की तरफ जो है ध्यान ज्यादा रखा गया है। अब एग्जाम्पल्स और इसी के थ्रू जो है हम लोग दे सकते हैं कि भाई सरकार सब्सिडी प्रोवाइड करती है, ठीक है। सब्सिडी क्यों प्रोवाइड करती है? सब्सिडी इसलिए प्रोवाइड करती है सो that कि गरीब लोगों का क्या हो, अपलिफ्टमेंट हो, अपलिफ्टमेंट ऑफ मासेस। और तीसरी चीज इक्विटी, इक्विटी प्रमोट करती है सरकार। अब आपको यह बताना है कि इक्विटी और इक्वालिटी में क्या फर्क है, इक्विटी एंड इक्वालिटी में क्या फर्क है, ठीक है। मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए। यहां तक आई थिंक क्लियर हो, हो जाना चाहिए आप लोगों को। उसके बाद आप लोगों को मैं एक स्टोरी सुनाता हूं जिसकी जिसकी वजह से जो है सोशलिस्ट हो गया, हम लोगों ने इसके बारे में बात कर लिया। ओके, अब स्टोरी सुनिए। 1964 मई को, मई के मई में जो है नेहरू जी की जो है वो डेथ हो जाती है इनकी, नेहरूज डेथ। नेहरू के डेथ के बाद हमारे पास हमारे नेक्स्ट पीएम कौन बनते हैं? लाल बहादुर शास्त्री बनते हैं, लाल बहादुर शास्त्री। अब इनका जो है ताशकंद में जाके इनको भी दिल, दिल का जो है दौरा पड़ता है और ये टिल 1966 तक की जो है कंटिन्यू कर पाते हैं। अब ये जो इनका जो कंटिन्यूएशन है, इसके बाद आपको पता है कौन बनता है, इंदिरा गांधी बनती है पीएम, इंदिरा गांधी आपकी पीएम बनती है। अब अगर मैं बात करूं इंदिरा गांधी, अगर मैं इनिशियल इनका नेचर की बात करूं, इनिशियल, ठीक है, तो इनिशियली ये बहुत ज्यादा सबड्यूड थी, ये बहुत ज्यादा शर्मीली थी एंड एक सॉफ्ट लीडर के तौर पे जो है इनकी इमेज उभर के आती थी। इनको बार बार जो है सिंडिकेट से पूछना पड़ता था कि भाई ये करें तो करें क्या, ठीक है। तो यहाँ पे ताशकंद एग्रीमेंट या फिर मूवी भी आई है, आप उनको भी एक बार देख सकते हो। ये पहलू जो है अभी भी अनसॉल्व है कि लाल बहादुर शास्त्री जी की जो डेथ है वो किस कदर हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे नेहरू के डेथ के बाद जो है एक सिंडिकेट नाम का ग्रुप था जो कि ये डिसाइड करता था कि भाई पीएम कौन बनेगा, ठीक है। तो ये सिंडिकेट, सिंडिकेट, अब सिंडिकेट जो है बेसिकली अगर बोलोगे डेफिनेशन क्या है, so they were like they were exercising power और they are the group of powerful politician. तो ये जो सिंडिकेट था ये पावरफुल पॉलिटिशियन का एक ग्रुप था, ठीक है। अब इनके चार मेंबर्स हुआ करते थे। सबसे पहले मैं बात करूंगा मोरारजी देसाई, फिर मैं बात करूंगा के कामराज, फिर मैं बात करूंगा नीलम संजीवा रेड्डी, ठीक है, और उसके बाद मैं बात करूंगा नालंजी गप्पा, नालंजी गप्पा।
ठीक है। अब इनमें जो, इनमें जो सबसे पावरफुल थे वो थे कौन? इनमें जो सबसे पावरफुल थे वो थे मोरारजी देसाई। बट इनमें एक दिक्कत ये थी, इनमें एक दिक्कत ये थी कि भाई पावरफुल तो थे बट इनका जो नेचर था वो बहुत ज्यादा इम्पेशेंस था। इनमें पेशेंस नाम की जो है कोई चीज नहीं थी और ये जो है मुंह पे बोलते थे। तो जब मुंह पे कोई इंसान बोलता है तो ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग जो हैं इनको, बहुत सारे लोग जो है इनको पसंद नहीं करते थे और इसी नापसंद की वजह से पावरफुल पॉलिटिशियन, पावरफुल लीडर या फिर सिंडिकेट में इनकी पावरफुल पोजीशन होने के बावजूद भी जो है ये पीएम नहीं बने। ठीक है, ओके। अब अगर हम बात करें, अगर हम बात करें लाल बहादुर शास्त्री जी की, अब इनमें क्या था कि इनकी जो हाइट थी काफी लो हाइट थी, ठीक है, लो हाइट थी, फिर पुअर फैमिली से बिलोंग करते थे और काफी ज्यादा ये इंटेलिजेंट भी थे, काफी ज्यादा इंटेलिजेंट भी थे। तो ये इनके नेचर के बारे में हो गया, मैंने आप लोगों को बता दिया, देसाई के बारे में हमने बता दिया। अब हुआ क्या, अब स्टोरी को थोड़ी सी आगे लेके जाते हैं। 1967 की अगर मैं बात करूं, 1967 में इलेक्शंस जो हैं वो होते हैं और उसमें जो है इंदिरा गांधी जो है, इंदिरा गांधी जो है वो जीत जाती हैं। ठीक है, इंदिरा गांधी जीत जाती हैं और उनका जो नेचर है, ये जो मैंने तीन वर्ड इस्तेमाल करे, सबड्यूड, शर्मीली और सॉफ्ट लीडर, अब ये जो है रिलेटिवली पावरफुल बन जाती हैं, relatively powerful, relatively powerful as compare to her earlier tenure. अब इसमें ये था, अब इसमें ये था कि जैसा कि मैंने कहा, जो ये वाला जो अर्ली टेन्योर था, इसमें जो है इनको बार-बार, इनको बार-बार जो है पूछना पड़ता था सिंडिकेट से क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। बट इसमें जो है, इसमें जो है उन्होंने क्या करा, क्योंकि इलेक्शन जो है उन्होंने अपने दम पे जीता था, इसीलिए उन्होंने ये डिसाइड किया कि अब वो कामराज या फिर रेड्डी या फिर नालंजी गप्पा इनकी जो है बात नहीं सुनेंगी। और अगर इनको एक पावरफुल लीडर बनना है, अगर इनको एक पावरफुल लीडर बनना है तो इनको जो है मासेस के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, मासेस के साथ इनको कनेक्ट करना पड़ेगा। और इसीलिए अगर आप देखोगे तो इन्होंने किसकी बात करी, इन्होंने बात करी गरीबी की, इन्होंने बात करी पॉवर्टी की, ठीक है। इन्होंने कहा कि भाई हम आपको वो करेंगे। और इसी गरीबी को ध्यान में रखते हुए इन्होंने बहुत दो तीन, दो तीन स्टेप्स लिए। अगर आपको पता होगा द फर्स्ट स्टेप कि भाई बैंकों को जो है इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने बैंकों को नेशनलाइज कर दिया, ठीक है, बैंकों को नेशनलाइज कर दिया। अब नेशनलाइज कर देने का मतलब क्या है कि पहले जो प्राइवेटाइज, जो भी प्राइवेट बैंक एग्जिस्ट करती थी, जो भी आपकी प्राइवेट बैंक्स जो हैं पहले एग्जिस्ट करती थी, प्राइवेट का मतलब क्या होता है, प्राइवेट का मतलब सिंपल सा होता है कि भाई प्रॉफिट मेकिंग। अब कोई भी, कोई भी प्राइवेट बैंक जो है वो रूरल, रूरल जगह में जाके जो है कभी भी लोन प्रोवाइड नहीं करेगी, क्योंकि उनको पता है कि वहां की जो लोगों की जो कैपेसिटी है लोन पे बैक करने की वो नहीं है। जब उनकी कैपेसिटी नहीं है तो कहीं ना कहीं जो है हमें जो है वो प्रॉफिट अर्न नहीं होगा। इसीलिए प्राइवेट बैंक्स जो है आप आप लोग कभी भी नहीं देखोगे, एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, ये कहीं पे भी इनके रूरल ब्रांच आप नहीं देखोगे, ठीक है। आप एसबीआई देख सकते हो और आईबीपीएस का है, आईबीपीएस का है आरआरबी, रीजनल रूरल बैंक। तो इनका जो नेचर है वो क्या है, सोशलिस्ट नेचर है, जिसकी वजह से जो है ग्रामीण से ग्रामीण, लो से लो एरियाज में भी जो है इनके ब्रांचेस आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले इंदिरा गांधी ने आके क्या किया कि बैंकों को नेशनलाइज कर दिया, सो that कि गरीबों को जो है अब लोन देंगी, ठीक है। दूसरी चीज जो है एलआईसी को भी जो है इन्होंने क्या कर दिया, एलआईसी को भी जो है इन्होंने नेशनलाइज कर दिया, सो that कि जो पुअर लोग हैं, जो गरीबों का जो है वो भला कर सके और जो मासेस का जो है वो वेलफेयर कर सके, ठीक है। उसके बाद 10 से 12 सालों तक अपने टेन्योर में वो अपने आप को गरीबों का लीडर जो है वो बताती रही कि भाई हम जो है गरीबों की, हम जो है गरीबों को देखेंगे, गरीबों का वेलफेयर करेंगे और मैं जो हूँ गरीबों की लीडर हूँ। अगर इसको प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट के साथ अगर आप जोड़ के देखोगे, ठीक है, अगर मैं बात करूं मोदी, पीएम मोदी की अगर मैं बात करूं, ये बार बार क्यों बोलते हैं चाय वाला चाय वाला? ये चाय वाला चाय वाला इसलिए करते हैं because उनको जो है सो that कि लोगों को लगे कि भाई ये हमारे में से ही लोग हैं, ठीक है। आप लोगों को पता होगा कि इलेक्शन आई थिंक 2019 के इलेक्शंस के बाद इनके ट्विटर हैंडल में जो है हर जितने भी इनके टॉप के लीडर थे, चौकीदार, ठीक है, चौकीदार पीएम मोदी, चौकीदार चौकीदार सुषमा स्वराज, इन सब ये जो वर्ड है चौकीदार चौकीदार डाल दिया था। इसका मतलब ये है ये लोग जो हैं, ये लोग जो हैं जो रूरल मासेस हैं, जो नीचे हुए मासेस हैं, उनसे कनेक्ट करना चाहते थे, इसीलिए जो है इन्होंने इनका इस्तेमाल किया। अब इंदिरा गांधी ने जो है ये मैसेज देने को, ये मैसेज देने की कोशिश करी कि भाई वो जो है सोशलिस्ट हैं, ये जो सोशलिस्ट हैं और सरकार जो है वो गरीबों के साथ खड़ी है। और ये जो टर्म है सोशलिस्ट, ये जो टर्म है सोशलिस्ट, आपको पता होगा इसको प्रियम्बल में ऐड करा गया fourteenth amendment act, fourteenth amendment act through 1976, ठीक है। इसमें जो है इनको ऐड, ऐड जो है इनको करा गया सोशलिस्ट fourteen, forty second amendment act 1976, ठीक है। अब हुआ ये कि 1970 की अगर मैं बात करूं, हमारे देश में ना एक और वेव चली, और वो वेव चलाई किसने? वो वेव चलाई बीजेपी ने, ठीक है। बीजेपी की आइडियोलॉजी थी हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान, ठीक है। बीजेपी की जो आइडियोलॉजी है वो क्या थी? हिंदी, हिंदू हिंदू और हिंदुस्तान, हिंदुस्तान। अब ये जो है ये किसकी आइडियोलॉजी थी? ये आइडियोलॉजी थी बीजेपी की, ठीक है। अब इसके अगेंस्ट जो है इंदिरा गांधी ने, इंदिरा गांधी ने एक वर्ड आके जोड़ दिया, वो था सेक्युलर, ठीक है, वो वर्ड आके जोड़ दिया सेक्युलर। उन्होंने ये प्रियम्बल में भी ऐड करवा दिया और उन्होंने कहा कि भाई मैं धर्मों की राजनीति जो है वो नहीं करती, ठीक है, मैं धर्मों की राजनीति नहीं करती। And then she also said कि मैं इस देश को टूटने नहीं दूंगी, और वहीं से आपका वर्ड आ गया क्या, इंटेग्रिटी। इंटेग्रिटी का मतलब है अखंडता, ठीक है। यहां तक आप लोगों को क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। अगर हम लोग अब थोड़ा सा डेफिनेशंस की तरफ देख लें, जो जो भी हमने पढ़ा, देखिए Sovereignty, India is internally or externally sovereign, externally free from the control of any foreign power, and internally it has a free government that is directly elected by the people and makes laws that govern the people. No external power can dictate the government of India. पर क्या ये एक्चुअली में एग्जिस्ट करता है? सो आंसर इज नो, क्योंकि इतने सारे बाइंडिंग एग्रीमेंट्स होते हैं, इतने सारे नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट्स होते हैं, उस केस में हम ये नहीं बोल सकते कि India is a truly sovereign country, ठीक है। तो ये वाला हमारा हो गया। फिर हम लोग बात करेंगे सोशलिस्ट की। सोशलिज्म क्या है? Socialism is an economic philosophy where means of production and distribution are owned by state. India adopted mixed economy where apart from the state there will be private. तो मैंने आप लोगों से ये भी चीज कही कि इंडिया की जो पॉलिसी है वो प्योरली सोशलिस्ट नहीं है, इंडिया में मिक्स्ड है, मतलब कि भाई सोशलिस्ट भी है और कहीं ना कहीं जो है प्राइवेट एंटिटी जो है या फिर प्राइवेट एंटरप्राइजेस जो है या फिर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूशन जो है वो भी सरकार के साथ मिलके काम करती है, ठीक है। अब ये जो कॉन्सेप्ट है कि प्राइवेट क्यों आ गया, क्योंकि प्राइवेट का जो मोटिव होता है वो होता है प्रॉफिट मेकिंग, और प्रॉफिट मेकिंग जो इनका जो प्रॉफिट मेकिंग, मेकिंग का जो मोटिव होता है it is based on productivity, efficiency, efficacy, effectiveness, ठीक है। तो इसीलिए आप किसी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन या फिर इंस्टीट्यूशन की अगर बात करो, प्रॉफिट मेकिंग के साथ साथ जो है कितने कम रिसोर्सेज में जो है उसको काम को पूरा कर दे, उनमें ये भी आर्ट है। वेयर अगर मैं सरकारी में बात करूं, सरकारी में ये चीज आपको देखने को नहीं मिलेगी। सरकारी में रहता है करप्शन का वो रहता है, इफेक्टिवनेस जो है वो नहीं रहता, वेलफेयर का जो है मोटिव रहता है, जिसकी वजह से जो है अकाउंटेबिलिटी, इसीलिए ओवर टाइम अगर आप देखोगे, ओवर टाइम ये अकाउंटेबिलिटी के मेजर्स, ये जो कॉन्सेप्ट मैंने बोला गुड गवर्नेंस का, ये ओवर टाइम इवॉल्व होता आया हुआ है। पहले गुड गवर्नेंस का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट नहीं करता था, पहले कुछ और था, बट ओवर टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज को देख के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में, गवर्नमेंट मशीनरी में, गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन में इतनी कॉम्प्लेक्सिटी आ गई कि जिसकी वजह से जो है, जिसकी वजह से जो है कॉन्सेप्ट्स को इवॉल्व करना पड़ गया, चेक एंड बैलेंसेस के मेजर्स को जो है बढ़ा दिया गया, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली एथिक्स को भी जो है हमने इंक्लूड करा है। बिकॉज अगर आपके पास एथिक्स की नॉलेज होगी, यू विल हैव कि भाई क्या काम सही है, क्या काम गलत है, ठीक है।